और आज मैं आपको TVS के बारे में बताऊंगी। ये एक सोनोग्राफी टेस्ट होता है, इसकी फुल फॉर्म होती है ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी। ठीक, तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इसमें हम क्या इंक्लूड करते हैं। ठीक है, TVS में हम हाई फ्रिक्वेंसी का यूज़ करते हैं जिससे कि हमें हाई रेजोल्यूशन मिलता है और हमारे स्ट्रक्चर्स के बीच में डिफरेंस कम होता है। देखिए नॉर्मली क्या होता है कि जो डन ये होता है, मतलब आपका TVS वो TAS के बाद होता है। TAS होता है आपका ट्रांस एब्डोमिनल सोनोग्राम, जिसमें हम लेस फ्रिक्वेंसी का यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से उसकी बीम डिग्रेड हो जाती है और इमेज क्वालिटी उसकी लेस हो जाती है। अब देखते हैं इसका ऐसा क्यों होता है और TAS जो आ, कैसे होता है और TVS कैसे होता है। देखिए बेसिकली जो TVS होता है, ठीक है, वो हमारा होता है ट्रांसवेजाइनल, मतलब आप जो प्रोब इंसर्ट करते हैं वो आप वजाइना में इंसर्ट करते हैं, ठीक है। लेकिन TAS जो होता है उसमें आप कोई भी प्रोब इंसर्ट नहीं करते हैं, ठीक है। अब्डोमेन के सरफेस पे जो ultrasound होते हैं वो TAS होते हैं, ठीक। अब हम T A S sorry T V S transducer, इसमें गलत लिख गया है, TVS transducer जो इंट्रोड्यूस हुआ था वो हुआ था 1985 में, ठीक। इसके इंडिकेशंस हम क्यों करते हैं TVS, ये हमारे अर्ली प्रेगनेंसी डिटेक्शन में, रेट्रोवर्टेड या रेट्रोफ्लेक्स यूटेरस के डिटेक्शन में वो क्या होता है वो एक इमेज के थ्रू आपको समझा दूंगी मैं। ऊसाइट रिट्राइवल के केस में पेल्विक मास हो या फिर आपके सर्वाइकल कैनाल में म्यूकस है या कोई ओवेस पेशेंट है या फिर एक्टोपिक प्रेगनेंसी का केस है, तो उसके उस कंडीशन में हम करते हैं इसको, ठीक। फिर उसके बाद देखिए ये होता है एक्टोपिक प्रेगनेंसी। नॉर्मल प्रेगनेंसी में क्या होता है कि आपका ये जो प्रेगनेंसी है वो आपका देखो एम्ब्रियो यहाँ इम्प्लांट हुआ है, लेकिन अगर ये यहाँ ना जाके कहीं और यहाँ यहाँ आपका कहीं भी और गलत पोजीशन पे हो जाता है अगर वो इम्प्लांट, तो क्या हो जाता है कि आपका जो कंडीशन फॉर्म होता है उसको एक्टोपिक प्रेगनेंसी बोलते हैं। ये नॉर्मल कंडीशन है, वो है आपकी एक्टोपिक प्रेगनेंसी की कंडीशन, ठीक है। अब देखिए इसके बाद का जो है रेट्रोवर्टेड और रेट्रोफ्लेक्स यूटेरस। नॉर्मल यूटेरस आपका देख सकते हैं ब्लैडर के पास आपका यूटेरस कर्व्ड है, लेकिन जब ऐसी कंडीशन आ जाती है, इसमें और भी कंडीशन होती हैं, लेकिन रेट्रोवर्टेड और रेट्रोफ्लेक्स यूटेरस का क्या होता है कि ब्लैडर से जो एंगल बनाया है वो उससे दूर हो जाता है, ठीक है, तो एंगल का डिफरेंस आ जाता है और डिसलोकेट हो जाता है आपका यूटेरस, ठीक। फिर उसके बाद हम बात करते हैं पेशेंट प्रिपेयर की। इसमें हम पेशेंट प्रिपेयर कैसे करते हैं, पहली बात तो हम पेशेंट को एक्सप्लेन करेंगे पूरा प्रोसीजर, और दूसरी बात ये कि TVS क्योंकि हम इंसर्ट करके कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये बहुत पेनफुल प्रोसीजर है। ये बहुत ही अच्छी आ, मतलब आ, आप कह सकते हैं कि इसमें बिल्कुल ना के बराबर दर्द होता है। और जो फीमेल वर्जिन होती हैं उनका ये टेस्ट नहीं होता है, उन लोगों में ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है, ठीक है। तो ये पेशेंट को मतलब आ, कैसे समझाएंगे आप कि जो आपका ये टेस्ट है वो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं देगा। तो जिस पेशेंट का हो चुका होता है, अगर उसका स्टेटमेंट वो पेशेंट सामने वाले पेशेंट को बोल देता है कि ये आपके साथ ऐसा कुछ नहीं होगा और ये इजी गोइंग टेस्ट है, तो उस पेशेंट को क्या है कि अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा, ठीक है, ये उसको हेल्प करेगा। और दूसरी बात, क्योंकि ये फीमेल पेशेंट्स का मतलब आप ट्रांसवजाइनल कर रहे हैं तो फीमेल अटेंडेंट का होना ज़रूरी है। फिर हम उसके बाद वर्बल कंसेंट इसमें हम ऑब्टेन करेंगे, ठीक है। और पेशेंट का अगर मन है, पेशेंट चाहता है कि वो जो प्रोब है वो अपने आप अपने वजाइना के अंसर्ट अंदर इंसर्ट करे तो वो ऐसा कर सकता है। लेकिन जो एंगुलेशन है इमेज के लिए, इमेज को लेने के लिए, ठीक है, चाहे वो कोरोनल प्लेन की इमेज लेना हो या सजाइटल लेफ्ट राइट कैसा भी अगर आप एंगल कर रहे हैं, सिर्फ इंसर्ट पेशेंट कर सकता है अगर चाहता है तो, वरना इतना भी अथॉरिटी नहीं होती है। ये काम आपका रेडियोलॉजिस्ट का होता है, अगर चाहता है तो इंसर्ट कर सकता है। एंगुलेशन का काम और बाकी जो प्रोसीजर होती है वो काम आपका रेडियोलॉजिस्ट करेगा, ठीक है। पेशेंट को कवर जो पार्ट होता है प्राइवेट बॉडी पार्ट, उसको आप कवर कीजिए उसकी डिग्निटी के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद पेशेंट पोजीशन की बात कर लेते हैं। तो पेशेंट पोजीशन में देखिए जो आपका ये आ, होता है आपका TVS परफॉर्म, वो गायनेकोलॉजी टेबल पे होता है, ठीक है। अगर आप फ्लैट बेड पर कर रहे हैं तो आप पे उस सपोर्ट प्रोवाइड कराइए जिससे कि पेल्विस एलिवेट हो जाए, थोड़ा सा फ्लैक्स हो जाए। उसके बाद आपकी जो पोजीशन है वो सुपाइन और नी आपके बेंट हैं, ठीक है, फीट आपके फैट फ्लैट हैं, ठीक है। और आपका है प्रोब प्रिपरेशन, ठीक। प्रोब प्रिपरेशन में क्या होता है कि प्रोब आप देखिए कोई चीज़ वजाइना के अंसर, अंदर इंसर्ट कर रहे हैं और वो आपको बहुत सारे पेशेंट में रेडियोलॉजिस्ट होता है वो पेशेंट टू पेशेंट यूज़ करेगा, एक ही प्रोब हर किसी पेशेंट के लिए अलग प्रोब यूज़ नहीं होगा। तो उसमें हम क्या करते हैं, डिस्पोजेबल कवर यूज़ करते हैं, ठीक है। जो प्रोटेक्टिव कवरिंग आती हैं लेटेक्स कॉन्डम्स, उनका यूज़ होता है यहाँ पे। लेकिन यहाँ जो ये होता है वो सब अलग होते हैं, नॉन फ्लेवर्ड, एंड ऑल्सो इनको गवर्नमेंट सप्लाई करता है आप रेडियोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट को, और लाइसेंस वगैरह हर चीज़ आपकी मैटर करेगी इसमें। और इनको ये प्रोब पे से जो प्रोब के अकॉर्डिंग साइज़ है उस पे से अगर रिमूव ना हो जाए प्रोसीजर के टाइम पे, तो उसमें क्या करते हैं, उसको सिक्योर करने के लिए आप रबर बैंड टाइट करते हैं, ठीक है। उसको अच्छे से क्लीन कीजिए, उसको डिसइनफेक्ट कीजिए ताकि कोई कॉन्टामिनेशन ना रह जाए। और जब आप उस पर कवरिंग करेंगे तब उस पर आप क्या करेंगे कि उसकी जो आपने कवरिंग लगाई है वहाँ पे उसके अंदर कपलिंग जेल इंसर्ट कर देंगे और ध्यान रखेंगे कि बीम की पाथ में कोई भी एयर ना आए।
ये आप देख सकते हैं यहाँ कवरिंग चढ़ी हुई है, इस तरीके से ये इंसर्ट होता है। तो इस तरीके से आपका प्रोब अंदर जाता है वजाइना में और ये होती है आपकी TVS की प्रोसीजर। scan technique की बात कर लेते हैं कि स्कैन मतलब हम इसमें इमेज लेते कैसे हैं। तो पहली बात तो आपको इसमें दो चीज़ें याद रखनी है। एक होती है आपकी इसमें वर्टिकल या लॉन्ग एक्सिस, एक होती है आपकी हॉरिजॉन्टल या शॉर्ट एक्सिस, ठीक है। अब ये क्या होता है देखो, दिखा देती हूँ मैं आपको। ये देखो, ये आपका सपोज यूटेरस है, ठीक है। अब यहाँ जी जो बीच में लाइन गई, अगर सपोज इसके बीच में से एक लाइन मैं ड्रॉ कर देती हूँ यहाँ, हम्म, ठीक है, देखिए अगर मैं यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देती हूँ इधर, ठीक है, तो बीच में सीधे, तो ये होता है आपका वर्टिकल एक्सिस। लेकिन जो ओवरी से ओवरी लाइन मिलती है ना, ये आपके अलग अलग यूटेरस हैं, वरना एक जो यूटेरस होता है उसमें आप देखेंगे कि ओवरी ये पार्ट और ये पार्ट, अगर ओवरी से ओवरी मिलती है, यहाँ जो लाइन ड्रॉ होती है उसको हम बोलते हैं आपका क्या, हॉरिजॉन्टल एक्सिस। तो ये हो गई आपकी वर्टिकल एक्सिस जो बीच में से जाती है, और ये आपकी हॉरिजॉन्टल एक्सिस, इसे हम लॉन्ग और शॉर्ट एक्सिस भी बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आप इसमें ये चीज़ याद रखिएगा। अब इसमें क्या है आपका, जब दे रखा है आपका scan technique, scan technique में जो है इमेजिंग करते हैं, देखिए आपने प्रोब इंसर्ट किया, प्रोब इंसर्ट कैसे किया ये आप देख सकते हैं। अब प्रोब इंसर्ट आप समझ लीजिए जब आपने ऐसा किया है, और अब आप इसको कैसे कैसे रोटेट कर सकते हैं, आप खुद इमेजिन करके देखिए। आप इसका थोड़ा सा साइड टू साइड मूवमेंट करा सकते हैं। प्रोब जो है, प्रोब का हाँ हमेशा याद रखिए, प्रोब के अपर साइड पे मार्कर लगा होता है, ठीक है। तो वो आपको एंटीरियर पोस्टीरियर और आपका साइड डायरेक्शन मतलब कैसा है आपने जो सिलेक्ट किया है वो हेल्प करेगा चूज़ करने में। तो क्या होता है कि जैसे आपने ये प्रोब इंसर्ट किया, प्रोब इंसर्ट करने के बाद जो मार्कर ऊपर लगा था उसकी हेल्प से आपको पता चला कि अपर पार्ट कौन सा है। फिर उसके बाद आपने जब सजाइटल में इमेज लेना चाहिए तो आप इसको साइड टू साइड, मतलब जो बीच में से लाइन गई है उसका लेफ्ट और राइट मूवमेंट करा के, साइड टू साइड मूवमेंट करा के सजाइटल इमेज लेंगे, ठीक।
ये होता है साइड टू साइड मूवमेंट। फिर उसके बाद होता है 90 डिग्री रोटेशन। अब प्रोब जो ऊपर मार्कर लगा है वो आपने 90 डिग्री रोटेट कर दिया, कैसे पता चलेगा? क्यों? मार्कर की हेल्प से। आपने जो प्रोब है उसको अगर अपनी साइड टर्न कर दिया तो वो क्या हो गया, 90 डिग्री रोटेट हो गया। अब ये जो इमेज देगा वो आपको सेमी कोरोनल इमेज देगा, ठीक है, वर्टिकल प्लेन में। बाकी आप जो <clears throat> स्ट्रक्चर है वो आपका जोन में आ रहा है या नहीं, वो आपको कैसे पता चलेगा? आप अगर नहीं आ रहा है तो उसको फोकस में लाने की कोशिश कीजिए। क्या होता है कई बार कि है आपका जो रेडियोलॉजिस्ट है वो थोड़ा एब्डोमेन को थोड़ा सा प्रेस करता है ऊपर से, ताकि जो स्ट्रक्चर नहीं भी दिख रहे हैं वो थोड़ा सा दिखने लग जाएं, ठीक है, लोअर एब्डोमेन सरफेस पे। तो एक ये टेक्निक होती है। दूसरा, आपका जो प्रोब है उसको वेरियस डेप्थ, ठीक है, अलग अलग डेप्थ से आ, हम देखेंगे एंगल बना बना के, तो उससे भी हमारे स्ट्रक्चर्स क्लियर दिखते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, ये इसमें यही दे रखा है कि हम स्वीप करेंगे प्रोब को मिड लाइन से लेटरल साइड्स की तरफ। फिर उसके बाद हम 90 डिग्री प्रोब को टर्न करेंगे तो उससे हमें क्या मिलेगा, कोरोनल प्लेन मिलेगा। और हम जो बीप को स्वीप करते हैं वो सर्विक्स से फंडस की तरफ, ठीक है। अब इसमें दे रखा है इंटरवेंशनल यूजेस क्या क्या होते हैं TVS के। देखिए TVS के इंटरवेंशनल यूजेस में आता है आपका इनवर्टो फर्टिलाइजेशन, एस्पिरेशन, ठीक है, उसका एस्पिरेशन आपका होता है ओवेरियन सिस्ट का, पेल्विक कलेक्शन का भी होता है, कोरोन और क्रोनिक वेलस सैम्पलिंग होती है आपकी, सोनोहिस्टेरोसल्पिंगोग्राफी में भी हेल्प करता है। ये भी आपका ये टेक्निक है फर्टिलाइजेशन अगर आपका नहीं हो रहा है तो कंट्रास्ट दे के जो टेक्निक होती है उस टेक्निक का ये नाम है। और अर्ली एमनियोसेंटेसिस, अर्ली एमनियोसेंटेसिस आपको पता है एमनियोटिक फ्लूइड का जो आप क्या बोलते हैं उसको एग्जामिनेशन करते हैं, तो ये सब आपकी प्रेगनेंसी से रिलेटेड टेस्ट हैं। कोई भी चीज़ अगर आपकी प्रेगनेंसी से या पेल्विक पार्ट से, मतलब जो वजाइना से कुछ भी प्रॉब्लम इश्यू आ रहा है तो वहाँ पे आप सोनोग्राफी के से रिलेटेड टेक्निक्स का ही यूज़ करते हैं, ठीक है। इसमें यही लाइन दे रखी है कि अगर फोकस में नहीं आ रहे हैं तो क्या होता है, रेडियोलॉजिस्ट हैंड थोड़ा लोअर एब्डोमेन साइड पर रखता है तो उससे वो फोकल जोन में आ जाते हैं, ठीक है। कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या होते हैं, अगर कोई फीमेल वर्जिन है तो उसमें तो ये टेस्ट पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि प्रोब अंदर जाएगा ही नहीं, ठीक है। और प्रीमैच्योर रप्चर है अगर मेम्ब्रेन का तो भी ये टेस्ट नहीं किया जाता है, तो आप ये बात याद रखिएगा, ठीक। इसके साथ ही अगर आपके कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिगार्डिंग या इसमें कोई भी पॉइंट ऐसा मिसिंग है जो मैं बताना भूल गई हूँ और वो आपका ऐसा डाउट है तो आप वो मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video. Also subscribe my channel. Bye.